Hello friends, cook with Ragini Anu channel में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं बाज़ार जैसा दानेदार घी। फ्रेंड्स, घी किसी भी खाना का टेस्ट एकदम से दोगुना कर देता है, तो घी सभी को पसंद आता है। तो आप इस तरीके से घर पे घी बना सकते हैं, बहुत ही सिंपल तरीके से। यहाँ पे मैंने घी बनाने के लिए मलाई लिया है। ये जो मलाई है उसको मैंने दूध से निकाल के जमा करके फ्रीजर में रखा था। ये पूरे पंद्रह दिन का मलाई है। आप चाहें तो इस तरीके से मलाई को डेली जमा कर कर के पंद्रह से बीस दिन तक फ्रीजर में रख सकती हैं। उसके बाद उसका घी बनाएं। ये जो घी है वो बाज़ार से भी अच्छा होता है और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होता है। तो इस तरीके से घर पे घी ज़रूर बनाएं, बाज़ार से लाने का झंझट भी ख़त्म हो जाएगा। और ये घी एकदम प्योर और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होता है। तो देखिए यहाँ पे जो मलाई था उसको मैंने कढ़ाई में डाल दिया है। जैसे ही कढ़ाई में डाल मैंने डाला, देखिए सारा मलाई है वो यहाँ पे पिघल रहा है। तो इसको इस तरीके से सारा मलाई को इस तरीके से चला चला के इसको इसको पिघलाना है। यहाँ पे मैंने पंद्रह दिन का मलाई ली हूँ। आप चाहें तो बीस से पच्चीस दिन में मलाई को फ्रीज़र में रख सकती हैं, पर मलाई को ज़्यादा दिन तक फ्रीज़र में ना रखें, उसका भी एक लाइफ टाइम होता है। तो आप बीस से पच्चीस दिन में इससे ज़रूर घी निकाल लें। तो यहाँ पर देखिए जो मलाई है उसमें अच्छा सा उबाल आ गया है। तो इसको इस तरीके से मीडियम फ्लेम पे इसको कंटिन्यूअस चलाते रहें, नहीं तो ये नीचे से चिपक जाएगा। तो जिस तरीके से हम लोग दूध को चलाते रहते हैं खोआ निकालने के लिए, सेम वैसे उसी प्रोसेस से इसको इस तरीके से चलाते रहना है। तो यहाँ पे मैं इसको कंटिन्यू चला ले रही हूँ। तो देखिए यहाँ पे जो मलाई है वो एकदम अच्छे से पिघल गया है और इसमें अच्छा सा बुलबुला भी आ रहा है। तो फ्रेंड्स ये सबसे आसान तरीका है मलाई से घी निकालना। कुछ लोग इसमें दही भी डालते हैं, curd डाल के इसको पहले इसका छाछ बनाते हैं, उसके बाद उसमें से घी निकालते हैं। तो ये सबसे आसान प्रोसेस है। इस तरीके से मलाई को सिर्फ कढ़ाई में डाल के इसको कंटिन्यू चलाते रहना है। तो देखिए यहाँ पे साइड साइड से थोड़ा घी भी निकलना स्टार्ट हो गया है, मलाई है जो घी छोड़ रहा है। तो इस तरीके से चलाते रहें, जैसे जैसे थोड़ा टाइम होगा जो मलाई है उसमें से अपने आप ही सारा घी निकल आएगा। तो देखिए यहाँ पे पाँच से छः मिनट हो गया है, मलाई में से घी निकलना भी शुरू हो गया है। तो देखिए यहाँ पे इसमें बहुत सारा क्वांटिटी में घी है वो निकल गया है। और इस तरीके से इसको चलाते रहें, कंटिन्यूअस इसको चलाते रहना है, नहीं तो वो अंदर है वो चिपक जाएगा मलाई। उसके बाद जो घी का स्मेल थोड़ा सा ख़राब हो जाएगा, टेस्ट भी उसका ख़राब हो जाता है। तो इस तरीके से कंटिन्यूअस इसको चलाते रहें ताकि वो चिपके नहीं। और जब तक जो मलाई है वो ब्राउन नहीं होगा, सारा घी नहीं निकलेगा। तो जो मलाई है उसको ब्राउन होने तक इसको चलाना है।
अपने आप ही सारा घी निकल आएगा। तो यहाँ पे देखिए मैं इसको कंटिन्यूअस चला ले रही हूँ और चला चला के मैं बीच में यहाँ पे छोड़ दे रही हूँ। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे बहुत सारा घी है वो निकल गया है, ऑलमोस्ट सारा घी निकल चुका है, बस थोड़ा सा जो मलाई है उसको और ब्राउन होना है। तो अभी मैं इसको तीन से चार मिनट तक और इसको पकाऊंगी ताकि जितना भी मलाई है वो अच्छे से ब्राउन हो जाए और सारा घी निकल आए। तो देखिए यहाँ पे ये घी बनाना बहुत ही आसान है और जितना ही आसान है खाने में उतना ही टेस्टी लगता है। घी सारे खाने का टेस्ट को बढ़ा देता है, खिचड़ी हो, दाल हो, सभी में घी का, घी डालने के बाद खाने का मज़ा ही बढ़ जाता है। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आप ज़रूर बनाएं। आप अगर डेली दूध लेती हैं तो उस दूध का यूज़ चाय में भी कर सकती हैं और खाने में भी, और साथ-साथ उसका घी भी निकल आएगा। तो देखिए यहाँ पे सारा जो मलाई है वो ब्राउन हो गया है और सारा घी यहाँ पे निकल गया है। अब मैं इसको यहाँ पे छान ले ले रही हूँ। तो यहाँ पे मैं एक चाय के हेल्प से इसको सारे घी को मैं छान ले रही हूँ। इस तरीके से दबा दबा के इसको छानें ताकि जो सारा घी है वो निकल आए, कुछ बचे नहीं इसमें। तो मैं एक चम्मच की हेल्प से इसको छान ले रही हूँ। तो यहाँ पे देखिए जो हमारा घी है वो बनके तैयार हो गया है और ये एकदम बाज़ार से भी अच्छा बना है। तो देखिए इस तरीके से सारे घी को छान लेना है थोड़ा-थोड़ा करके। तो देखिए यहाँ पे मैंने घी को अच्छे से छान लिया है। इस तरीके से चम्मच से दबा दबा के छानना है। फ्रेंड्स एक बार इस ज़रूर बनाएं घी को और इस रेसिपी को ट्राई करें और पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें और कमेंट करके बताएं कि ये सिंपल सा जो घी निकालने का प्रोसेस है वो आपको कैसा लगा। तो देखिए यहाँ पे जो घी है वो सारा निकल चुका है। अब मैं इसको थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ दूँगी और जो ये जो बचा है मलाई उसका यूज़ आप सब्जी में डालने में भी कर सकती हैं और आप चाहें तो ऐसे भी खा सकती हैं। तो यहाँ पे जो घी है वो मेरा पूरा निकल चुका है। मैंने यहाँ पे घी को छान लिया है और घी मैंने यहाँ पे पंद्रह मिनट के लिए ठंडा होने के लिए रख दिया है। पंद्रह मिनट हो चुका है। अब मैं इसको एक कांच के जार में ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। तो फिर से मैं इसको एक बार छान लूँगी ताकि जो भी थोड़ा बहुत मलाई इसमें रह गया है वो बाहर निकल जाए। तो इस तरीके से घी बनाएं, ये बहुत ही कम टाइम में बनके तैयार हो जाता है। तो यहाँ पे देखिए जो मेरा घी है वो बनके तैयार हो गया है। इसको मैंने एक जार में ट्रांसफ़र कर लिया है। अब मैं इसको रख दूँगी। तो आप लोग भी एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो यहाँ पे देखिए मैंने जार में घी को निकाल लिया है। अब आप इसे स्टोर कर सकती हैं चार महीने पाँच महीने, इसको कुछ ख़राब नहीं होगा। और जब चाहे आप इसे दाल के साथ, खिचड़ी के साथ खा सकती हैं।